अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज फिर हम आपके लिए लाए हैं एक बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही मीठी रेसिपी, जैसे कि आप देख सकते हो gulab jamun रेसिपी। ये क्विक रेसिपी है और इसको हमने Ashirwad instant mix gulab jamun recipe बनाया है, जो कि बहुत ही आसान है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं आशीर्वाद premix से gulab jamun बनाना। ये हमने 500 एम ग्राम का आशीर्वाद premix लिया है। इसमें बताया गया है कि चार से पाँच स्टेप में हम gulab jamun बनाकर बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं और इसमें सौ gulab jamun बन सकते हैं छोटे छोटे से। जिसके लिए हमने शुगर सिरप तैयार करना है, चाशनी। हमने दो कप शुगर लिया है, शक्कर लिया है और दो कप पानी लिया है। इक्वल क्वांटिटी में हमें शुगर और पानी साथ में लेना है, चीनी और शक्कर। हमने शुगर सिरप थोड़ा कम बनाया है क्योंकि हमें ज़्यादा चाशनी वाली gulab jamun नहीं चाहिए था। अगर आपको चाहिए तो premix पे जितना लिखा हुआ है उतना आप शुगर ले सकते हो। हम सब खाना पकाना जानते हैं, इसके लिए हमने हमारे अंदाज़े से शुगर सिरप बनाया है, जिसमें हमने तीन से चार इलायची ऐड कर ली है और थोड़ा सा फ्रूट कलर ऐड कर लिया है जो कि येलो होता है। ये ऑप्शनल है फूड कलर। इससे क्या gulab jamun में अंदर कलर बहुत ही बेहतरीन और अच्छा आएगा, वाइट वाइट नहीं आएगा, हल्का सा येलोइश आएगा। अगर आपके पास ज़ाफ़रान हो तो आप दो तीन टुकड़े ज़ाफ़रान के भी आप ऐड कर सकते हो, जिससे बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत कलर आएगा। ये gulab jamun का premix हमने फ़र्स्ट टाइम यूज़ किया है। आइए चलते हैं, देखते हैं कि इसके बॉल्स कैसे बनते हैं और इसका आटा कैसे गूंदा जाता है। ये हमने आधा किलो का आशीर्वाद premix को बाउल में ऐड कर लिया है, डाल दिया है और ये बहुत ही सॉफ्ट है और इसमें ऑयल और घी भी मिक्स है, सब कुछ इसमें मिक्स है और इसको अच्छे से आपको मैश करना है और ये एक कप पानी से गूंद गया। नॉर्मली जैसे हम आटा घर में सॉफ्ट गूंदते हैं उसी तरीके से सॉफ्ट आटा गूंदना है। साथ ही में हमारी चाशनी भी अच्छे से बॉईल हो रही है। ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, चाशनी को पतला ही रखना है। अच्छे से आप मिला लीजिए हाथ से आटे को और थोड़ा थोड़ा पानी डालिए, एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा, थोड़ा थोड़ा और बहुत ही सॉफ्ट डो बनकर तैयार हो जाएगा बहुत ही आसानी से। बिल्कुल भी ज़्यादा पानी एक साथ नहीं डालिए, अच्छे से सॉफ्ट एक डो बनाकर तैयार कर लीजिए।
धीरे धीरे से पानी ऐड करिए। हमने भी ये फ़र्स्ट टाइम यूज़ किया है premix gulab jamun का और लाइफ में फ़र्स्ट टाइम ही gulab jamun बनाया है। देखते हैं किस तरीके से बनता है, पास होता है या फेल। थोड़ा सा टू से फोर टेबलस्पून पानी और हमने ऐड किया है आटे में। हमें ज़रूरत लगी, अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप भी ऐड कर लीजिए। और ये डो बनकर तैयार हो गया है और इसे पाँच से दस मिनट तक आप ढककर साइड में रख दीजिए ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट और फूल जाए। जब तक हमारी चाशनी हम देखते हैं, हमारी चाशनी बिल्कुल अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। ज़्यादा गाढ़ी हमें नहीं बनाना है। ये देखिए, बस एक तार आ जाए, बस एक तार, हल्का सा तार, ज़्यादा नहीं, चिपचिपा जैसा सिरप बन जाए। और इलायची की खुशबू बहुत ही बेहतरीन आ रही है। आप चाहो तो पीस कर भी डाल सकते हो। हमने ऐसे ही डाला क्योंकि ये intstant है तो क्यों इतनी मेहनत करना। अच्छे से आप फिर से मसल लीजिए आटे को बहुत ही अच्छे से, ताकि हमारे gulab jamun के बॉल बहुत अच्छे से बने। छोटे छोटे से बॉल आप बना लीजिए। हमने मीडियम साइज़ के बनाए थे तो हमारे 80 बॉल्स बने थे। अगर आप बहुत छोटे बनाओगे तो आप बिल्कुल जैसे पैकेट पे लिखा हुआ है कि हंड्रेड gulab jamun बनकर तैयार होंगे, वो बिल्कुल सही लिखा है, हंड्रेड बनकर तैयार हो जाएँगे। हमने थोड़े बड़े बनाए थे इसीलिए हमारे एटी बॉल्स बने थे gulab jamun के। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से हमने बॉल बना लिया है और ये बिल्कुल भी फटे हुए नहीं बनना चाहिए, बट आगे देखते हैं आगे क्या होता है फ्राई करने के वक्त। आप चाहो तो गोल बना सकते हो या आप चाहो तो सिलेंडर शेप में भी बना सकते हो, जैसे कि मार्केट में gulab jamun मिलते हैं। इसी तरीके से हम सारे बॉल्स और सिलेंडर टाइप gulab jamun बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ तक की तो रेसिपी बिल्कुल सही जा रही है, आगे देखते हैं क्या होता है। क्योंकि सारी gulab jamun डिपेंड होता है फ्राई करने के वक्त ये फ्राई कैसे हो रहे हैं और शुगर सिरप में चाशनी में डालने के बाद gulab jamun कैसे हो रहे हैं। चाशनी अच्छे से सोख रहे हैं या फट जा रहे हैं या नरम हो रहे हैं या कड़क हो रहे हैं, लास्ट में ही इसका रिज़ल्ट पता चलेगा। हमने बिल्कुल लो फ्लेम पे ऑयल को गर्म कर लिया है, ज़्यादा गर्म नहीं करना है। ये देखिए सारे हमने बना लिया, ये आधे हैं अभी और बनेंगे। बहुत ही लाइट सा हमने ऑयल को गर्म कर लिया है, ज़्यादा गर्म नहीं करना है। अगर ज़्यादा गर्म करेंगे तो ऊपर से गोल्डन हो जाएँगे, काले हो जाएँगे और अंदर से कच्चे रहेंगे। ये देखिए आप देख सकते हो हमने हल्के गर्म ऑयल में, बहुत ही कम गर्म ऑयल में हमने दूर दूर पर gulab jamun डाल दिया है। ये बॉल अभी धीरे धीरे अच्छे से फ्राई हो जाएँगे और ये डबल हो जाएँगे।
थोड़ी थोड़ी दूरी पे गैप पर आप डालिए। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से ये धीमे आंच पे फ्राई हो जाएंगे, बहुत ही धीमी आंच पर। आप देख सकते हैं फ्लेम हमारी गैस की लो है। ये देखिए, अपने आप धीरे धीरे वो आँच तेज़ हो रही है और ये gulab jamun अपने आप फ्लिप हो रहे हैं, पलट जा रहे हैं। हमने मीडियम आंच कर ली है अब, क्योंकि ये अंदर से पक गए हैं तो ये अपने आप ये पलट रहे हैं और धीमी आंच पे इसको अच्छे से हम गोल्डन कर लेंगे। ये देखिए, थोड़ी सी वीडियो हमारी डिलीट हो गई थी, इसीलिए हमने वापस से शूट किया है। हमने gulab jamun निकाल लिया था, वो अच्छे से बन गए थे, इसीलिए हमने शुगर सिरप में फिर ऐड कर लिया और दोबारा से हमने वीडियो बनाना स्टार्ट की है। साइड में आप gulab jamun देख सकते हो रखे हुए हैं। अच्छे से ये बॉल तो बन गए थे, बट कोई कोई ना फट, फटने लगे थे बीच में से। आप देख सकते हो एक आध, ये देखिए सिलेंडर शेप में अपने आप फट रहे हैं, जबकि इसको हमने बहुत ही अच्छे से रोल किया था, बनाया था और मसला भी बहुत अच्छे से था। और अब हमने निकाले हुए जो gulab jamun के बॉल है, शुगर सिरप में चाशनी में हम डाल रहे हैं। बने तो बहुत काफ़ी अच्छे और टेस्टी है और बहुत ही सॉफ्ट बने हैं, बट आप जितना भी आपने उसको मसला है सब किया है, मगर डर है कि वो थोड़े से फट जाते हैं। बाकी ऑल राउंड हंड्रेड में से नाइन्टी परसेंट तो दे सकते हैं। अच्छे बने थे, टेस्टी थे, सॉफ्ट थे और काफ़ी जूसी बने थे। पता नहीं क्यों शायद हमने फ़र्स्ट टाइम इसे ट्राई किया इसलिए हल्के से फट गए थे, बट ऑल अराउंड बहुत ही अच्छे और टेस्टी और जूसी हमारे gulab jamun बनकर तैयार हो चुके थे Ashirwad premix के। और अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा। और साथ ही में हमें इंस्टाग्राम पे भी दोस्ती किचन को फॉलो करिए, इसका लिंक हम इंस्टाग्राम का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। और आप देख सकते हो बहुत ही बेहतरीन gulab jamun हमारे बन के तैयार है। हमारी recipe please like share subscribe ज़रूर करिएगा अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स में। और ये देखिए हम आपको कट करके ही बताते हैं, बहुत ही सॉफ्ट और जूसी gulab jamun बनकर तैयार हुए हैं। हमने कम चाशनी वाला बनाया है, आप चाहो तो चाशनी वाले ज़्यादा बना सकते हो। बहुत ही सॉफ्ट है और बहुत ही खोएदार gulab jamun बनकर तैयार हुए। जब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।